हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ jkbose class 10th के रिगार्डिंग। jkbose class 10th का जो कंप्लीट syllabus है, syllabus रिडक्शन के बाद आप कैसे पढ़ें जो आपका 60% है जो वो कंप्लीट हो जाए, ठीक है। और किस हिसाब से आप अपनी जो प्रेपरेशन है वो करें ताकि जो आपकी परसेंटेज है वो 95 अबव आए। आपको एक अच्छी प्रेपरेशन करनी पड़ेगी जो भी आपके पास टाइम बचा हुआ है, जब कैसे पास हों, कितने नंबर का हम अटैम्प्ट करेंगे तो कैसे पास होगा, वो पूरा हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको Jammu Kashmir related, jkbose related, Jammu Kashmir में जॉब से रिलेटेड सारी important update time to time मिलती रहे। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें हमें इंग्लिश के syllabus की। इंग्लिश का syllabus की आप वेटेज देख सकते हो, जो प्रोज है वो 19 मार्क्स के हैं, पोइट्री 21 की, शॉर्ट स्टोरी 10 की, प्ले 5 का और राइटिंग स्किल 20 का और ग्रामर 25 की, ठीक है। आपको जो पेपर करना होगा इंग्लिश का वो 60 मार्क्स का ही अटैम्प्ट करना होगा और आपको इनमें से कितने पास करने के लिए जो मार्क्स होंगे वो चाहिए होंगे, यानी कि 21 22 के बीच आपको इसके मार्क्स चाहिए होंगे पास करने के लिए, ठीक है। 21 टू 22 के बीच इसके आपको पास मार्क्स करने के लिए चाहिए होंगे, ठीक है। अगर आपकी जो प्रेपरेशन है, अगर आप पढ़ने में आपको थोड़ी दिक्कत होती है तो आप सिंपल सिंपल इसका छोटे छोटे क्वेश्चन हैं जो उनको बना सकते हो। जैसे कि इधर लास्ट वाला ऑप्शन देख सकते हो जो ग्रामर है, ठीक है। अगर आप ग्रामर के थोड़े से भी जो भी कॉन्सेप्ट सीख लो, ठीक है, नरेशन रहता है इसमें, वॉइस रहता है, ठीक है, नरेशन आता है, वॉइस आता है। उसके बाद आपके जो बुक के लास्ट में दिए होते हैं मैचिंग वाले वो भी इसमें ही रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देखो कि इधर आपको होमोनियम्स आते हैं, ठीक है, जिसको आप क्या बोलते हो, सिमिलर वर्ड बोलते हो, दोनों का मीनिंग एक होता है, वो वर्ड आते हैं, उनको आप अभी से थोड़ा थोड़ा पढ़ोगे तो हो सकता है, ठीक है। उसके बाद बात करें जो आपका प्रोज रहते हैं, ठीक है। इधर से आप अगर मेन मेन करैक्टर कर दो, मेन मेन अगर आप करैक्टर कर दोगे, 2-3 करैक्टर कर दोगे तो आपका जो पासिंग मार्क्स है वो इजी से आपका 21 टू 22 बन जाएगा, ठीक है। पहले जिन बच्चों की बात कर रहा हूँ जिन बच्चे पास होने के लिए जिनको दिक्कत रहती है। अब बात करें जिन्होंने 95%, यानी कि आपको 60 में से आपने तो प्रेपरेशन अपनी शुरू से अगर आप कर रहे हो, आपने 100 मार्क्स की प्रेपरेशन की होगी, 100 में से आप 60 का आपने अटैम्प्ट करना है, जो आपको ईजी लगता है आप उसी की बार बार रिवीजन करोगे तो आपके जो 60 मार्क्स हैं वो इजी वे में बन जाएंगे, ठीक है। जो प्रोज है, प्रोज के आपको पता होगा आपके इधर किस हिसाब से क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। प्रोज से आपको जो क्वेश्चंस भी आते हैं, फिलअप्स भी आते हैं, ठीक है, वो आपने इधर कर दोगे। उसके बाद हम नेक्स्ट स्लेब इधर देख सकते हो आप, जो आपका प्रोज है, प्रोज में से आपको क्या पूछा जाता है, एक पैसेज आएगा। जो आपके पैसेज होते हैं वहाँ पे के आपके जो आंसर होते हैं वो वहाँ से ही आपको मिल जाते हैं। आप पैसेज के ईजी वे से आंसर कर सकते हो। इधर देख सकते हो आप पैसेज कितने आएंगे आपको, चार नंबर का पैसेज आएगा, एक अनसीन पैसेज आएगा, ठीक है। उसके बाद आपको एक आएगा थीम आएगा, वो आपने लर्न ही करना पड़ेगा, वो चलो आप नहीं, जिनसे नहीं हो सकता वो छोड़ भी सकते हो। उसके बाद जो सेंटेंजा रहता है उसका आपने लिखना पड़ता है, उसका भी वो जो पैसेज आया होता है वो बनाना पड़ेगा। उसके बाद बात करें आपका जो शॉर्ट स्टोरीज है, शॉर्ट स्टोरी से आपको एक करैक्टर भी आएगा, क्लाइमैक्स, राइटिंग वर्क कुछ भी आ सकता है, और प्ले में से एक क्वेश्चन आएगा जो आपको 200 वर्ड में लिखना पड़ेगा और उसमें आपको इंटरनल चॉइस भी मिलेगी, ठीक है। और ग्रामर से आपको क्या क्या पूछा जाएगा, ग्रामर से आप इधर देख सकते हो एडिटिंग, ठीक है, जो एडिटिंग टास्क होते हैं जहाँ पे आपको ग्रामेटिकली कोई भी बरब होती है जो गलत होती है, स्पेलिंग मिस्टेक होता है, उसको आपने करेक्ट करना पड़ता है चार मार्क्स का। उसके बाद रीअरेंज, ये भी ईजी वे में आप तीन मार्क्स का आपका हो जाएगा। डायलॉग तीन मार्क्स का रहता है, नरेशन भी आपको दो मार्क्स की पूछी जाएगी, मॉडल एक मार्क्स का, आर्टिकल एक मार्क्स का और पैराग्राफ, फ्रेज, नाउन और होमोनियम्स आपको टोटल पाँच मार्क्स के आते हैं, ठीक है। जैसा आप और टेंस आपको तीन मार्क्स के आएंगे, क्लास भी आपको तीन मार्क्स के आएंगे, ठीक है। उसके बाद आप ये आपका सिलेबस रहा। उसके बाद हम नेक्स्ट सिलेबस की अब बात करें आपके मैथमेटिक्स के सिलेबस की। मैथमेटिक्स का सिलेबस आप देख सकते हो, सबसे पहले नंबर सिस्टम है जो पाँच मार्क्स का, अलजेब्रा ट्वेंटी नाइन का, ट्रिग्नोमेट्री फोर्टीन का, कोऑर्डिनेट एट का, ज्योमेट्री ट्वेंटी टू का, मेंसुरेशन इलेवन का और स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी इलेवन मार्क्स का, ठीक है। सबसे पहले आप इधर चैप्टर वाइज देखो तो जो पास करने के पास करने के आपके भी इधर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू मार्क्स चाहिए होंगे। आप अगर क्या कर दो, प्रोबेबिलिटी कर दोगे, ठीक है, प्रोबेबिलिटी आपका फोर मार्क्स का है, इसको आप कर सकते हो। और पहला जो नंबर सिस्टम अलजेब्रा के चैप्टर है, नंबर सिस्टम भी आप इजी वे में हो जाएगा, पाँच नंबर का बन जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर है अलजेब्रा में सबसे पहले आपका पॉलिनोमियल आएगा, पॉलिनोमियल के बाद आपका आएगा linear equation in two variable, और जो भी उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका उसको भी आप कर सकते हो। और आपके जो पासिंग मार्क्स है पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन और क्वाड्रेटिक इक्वेशन दस और सात सतारह और पाँच बाईस। अगर आप पहले तीन या चार चैप्टर कर दो आपके ईजी से बाईस नंबर बन जाएंगे, ठीक है। और बात करें जिन्होंने मतलब 19 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट मैथमेटिक्स में अगर उन्होंने कोई भी चैप्टर जो बच्चों को मुश्किल लगता है, वो मुश्किल लगता है सिर्फ ट्राइंगल जो चैप्टर होता है class 10th का ट्राइंगल चैप्टर, उसमें थोड़ी बच्चों को दिक्कत आती है, ठीक है। जो ट्राइंगल आपका चैप्टर है, ट्राइंगल चैप्टर आपका रहने वाला है फ्रेंड्स दस नंबर का, पहले वो बारह नंबर का होता था, अब वो दस नंबर का हो गया, ठीक है, सॉरी नाइन मार्क्स का हो गया ट्राइंगल, ट्राइंगल अब नाइन मार्क्स का हो गया। अगर आप इसको एलिमिनेट भी कर दोगे, ठीक है, इसको एलिमिनेट ये दो पार्ट में रहता है ना, जो भी इसकी पांच एक्सरसाइज हैं उसमें से अगर आप इसकी एक दो थ्योरम भी कर दोगे तो आपके जो 95% अबव है वो बन जाएगा, ठीक है। अगर आप इस चैप्टर को एलिमिनेट भी कर देते हो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपने 60 मार्क्स का अटैम्प्ट करना है, आपने 60 मार्क्स का अटैम्प्ट करना है। आपको सिंपल सिंपल चैप्टर बता दें, अगर आप पहले के जो पांच चैप्टर हैं, ठीक है, पहले के इधर कौन सा आ गया नंबर सिस्टम, पॉलिनोमियल।
Linear equation in two variable और सॉरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है, जो चैप्टर आपके उनतीस और पाँच चौंतीस नंबर बन जाते हैं और ट्रिग्नोमेट्री बच्चों की अच्छी प्रेपरेशन रहती है। टेंथ में सिर्फ ट्रिग्नोमेट्री बच्चे जो मुश्किल समझते हैं और उसकी अच्छी प्रेपरेशन करते हैं, ठीक है। चौंतीस और चार अठतीस और फोर्टी एट इधर से ही बन गए आपके। फोर्टी एट के बाद अगर आप स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी कर दोगे तो आपके आराम से सिक्सटी मार्क्स बन जाएंगे। इसी तरह की आपकी अपनी प्रेपरेशन रखोगे, मैथ का आपका ईजी वे में सिलेबस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करें आपका जो सोशल साइंस है, यानी कि जिसको आप एसएसटी बोलते हो, वो आपका कैसे रहने वाला है। सबसे पहले जो आपका हिस्ट्री है वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आता है, ज्योग्राफी भी ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आएगा, उसके बाद पॉलिटिक्स भी आपको ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आएगा, उसके बाद जो आपका इकोनॉमिक्स और डिजास्टर मैनेजमेंट है वो फिफ्टीन मार्क्स का आपका आने वाला है, ठीक है। और उसका क्या रहेगा आपका फिफ्टीन मार्क्स का तो वो आएगा, लेकिन उसमें से ट्वेंटी फाइव का होगा और दस नंबर की उसकी क्या रहेगी, इंटरनल असेसमेंट उसकी रहने वाली है। आपका जो थ्योरी मार्क्स होगा वो कितना होगा, नाइन्टी नंबर का होगा, टेन नंबर का आपका क्या रहेगा, टेन नंबर का आपका रहेगा इंटरनल असेसमेंट, ठीक है। इसमें से आपको कितने नंबर चाहिए होंगे, आपने कितने मार्क्स का अटैम्प्ट करना है। जो आपका एसएसटी का होगा वो उसमें से आपने फिफ्टी फोर मार्क्स का ही अटैम्प्ट करना है, फिफ्टी फोर मार्क्स का ही आपने अटैम्प्ट करना है और आपको पास होने के लिए इसमें लगभग उन्नीस टू बीस मार्क्स, बीस मार्क्स तक आपको इसके चाहिए होंगे, ठीक है। बीस मार्क्स आप ईजी वे से ला सकते हो। आपका जो लास्ट टॉपिक है इकोनॉमिक्स और डिजास्टर मैनेजमेंट, डिजास्टर मैनेजमेंट में से आपको क्वेश्चन एक ईजी क्वेश्चन आते हैं जिसको आप इजी वे में कर सकते हो। बीस नंबर लेना, अगर आप ज्योग्राफी के पहला दो चैप्टर कर दोगे, ठीक है, ज्योग्राफी के अगर आप पहले दो चैप्टर कर दोगे तो आपके हिस्ट्री का एक कर दोगे फर्स्ट, उसके भी छः नंबर बन जाएंगे और सेकंड चैप्टर करोगे उसके चार। अगर आप ज्योग्राफी के दो ही करते हो तो आपके दस नंबर बन गए और फिर हिस्ट्री के भी फर्स्ट दो करोगे आपके बीस नंबर बन गए और बीस नंबर और लास्ट के आप कौन सा चैप्टर करोगे, डिजास्टर मैनेजमेंट का, छब्बीस नंबर आपके पास आप इजी वे में हो गए, ठीक है। अगर जिनसे भी नाइन्टी परसेंट करना है, अगर उनसे पूरा स्कोर नहीं हो रहा, वो क्या करें, वो भी अगर आपने सिर्फ आपने सिक्सटी मार्क्स का ही करना है तो आप क्या कर सकते हो, आप अपना जो पॉलिटिकल साइंस है, जो ज्योग्राफी है, किसी एक को छोड़ दो, एक को अभी अगर आप छोड़ दोगे तो आप सेवेंटी फाइव परसेंट का अटैम्प्ट ईजी फिफ्टी फोर का आप आराम से कर सकते हो। आप अगर किस किस को छोड़ दो, अगर आप हिस्ट्री को छोड़ दो, इकोनॉमिक्स और डिजास्टर मैनेजमेंट को छोड़ दो और उसमें से एक दो क्वेश्चन करो, आपका अच्छा बनना जाने कि आप दो सेक्शनों को लीव कर सकते हो और उस बाकियों को अच्छी तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप सिर्फ ज्योग्राफी करो या हिस्ट्री करो, दोनों सेक्शन करोगे आपके फिफ्टी मार्क्स बन जाएंगे और इकोनॉमिक्स और डिजास्टर मैनेजमेंट से एक क्वेश्चन भी कर दोगे तो आपके फिफ्टी सिक्स और ईजी में से बन जाएंगे। आप किसी भी दो सेक्शनों को छोड़ सकते हो इनमें से, ठीक है, लेकिन आपको जो डिजास्टर एंड मैनेजमेंट है वो कंपलसरी ही रखना पड़ेगा, ठीक है। डिजास्टर एंड मैनेजमेंट बाकी आप इधर देख सकते हो पच्चीस, मतलब पच्चीस और पचास बन गए, इसको छोड़ सकते हो। जब पॉलिटिकल और इकोनॉमिक्स को छोड़ दो, लेकिन एक कंपलसरी आपको डिजास्टर मैनेजमेंट रखना ही पड़ेगा, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट जो आपका रहा उसके बाद बात करें साइंस की। साइंस का आपका कितना रहेगा, 16 का प्रैक्टिकल रहेगा और 84 की थ्योरी होगी, जिसमें से आपने कितना अटैम्प्ट करना है, 50 या 51 मार्क्स का आपने अटैम्प्ट करना होगा और आपको पास करने के लिए इसमें से 19 या 20 मार्क्स आपको पास करने के लिए इसमें से चाहिए होंगे साइंस में से, ठीक है। अगर आप साइंस का इजी इजी चैप्टर करो, यानी कि आप जो भी लाइट है, लाइट के भी अगर आप रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन जो टॉपिक है उनको अगर अच्छी तरह से कर लो कर लो तो आप इधर से न्यूमेरिकल भी आपको पूछा जाता है, लेकिन इधर से आपके 5 नंबर इजी वे में बन सकते हैं, आपको 20 नंबर चाहिए होंगे, ठीक है। और सेकंड चैप्टर है जो ह्यूमन आई आपका, जहाँ से भी आपके 5 नंबर बन जाएंगे, 10 नंबर हो गए। उसके बाद जो आपका इन्वायरमेंट चैप्टर रहता है, सोर्स ऑफ एनर्जी रहता है और मैनेजमेंट ऑफ नेचर सोर्स, इन तीनों को कर दो, 10 नंबर आपके बन जाएंगे तो 20 नंबर हो गए, जो आपको पासिंग क्राइटेरिया बिल्कुल ईजी से पास कर सकते हैं, ठीक है। साइंस का अगर आप और जो बात करें जिनकी 95% है वो कौन कौन से चैप्टर को छोड़ सकते हैं, वो अपना अगर मैनेज मैग्नेटिक इफेक्ट को छोड़ तो कोई दिक्कत नहीं है, मैग्नेटिक इफेक्ट को भी आप छोड़ सकते हो। उसके बाद अगर केमिस्ट्री की बात करें, अगर आप कार्बन एंड कंपाउंड छोड़ना चाहते हो तो उनको छोड़ दो, बाकी आप अच्छी तरह से प्रिपेयर करो, बाकी जो ईजी वे में आपसे प्रिपेयर भी हो जाएंगे, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। उसके बाद साइंस का आपका प्रैक्टिकल रहता है। साइंस के प्रैक्टिकल में आपका कितना रहता है, साइंस का प्रैक्टिकल आपका रहता है फ्रेंड्स 16 मार्क्स का, ठीक है, जिसमें आपका क्या रहता है, using an organic technique apparatus and material, apparatus and material का आपको 1 मार्क्स मिल जाता है। उसके बाद जो आपकी कैलकुलेशन और रिजल्ट होती है, जो भी आप पेपर में उधर करते हो उसके 10 मार्क्स मिल जाते हैं, और इंटरफेरेंस जो भी आपका उधर रिजल्ट निकल के आता है उसके भी, और वाइवा के आपके 2 मार्क्स मिल जाते हैं, ठीक है। ये रहता है फ्रेंड्स आपका जो प्रैक्टिकल का डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। और इस बार जो आपके प्रैक्टिकल होंगे वो आपके स्कूल से ही उसको अवार्ड दिया जाएगा, यानी कि आपका एवोल्यूशन आपके स्कूल में ही किया जाएगा प्रैक्टिकल्स, और 2 नंबर आपके जो रिकॉर्ड जो आपने लिखा होता है आपको उसके मिल जाते हैं। उसके बाद हिंदी और उर्दू का आप खुद ही डिस्कस कर सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर इसके बाद आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपकी प्रेपरेशन के लिए मिलते रहेंगे और कंटिन्यू बने रहना ताकि आपको सारी डिटेल्स है जो मिल पाएँ। अगर आपको और भी कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। इस वीडियो में बस इतना ही।